आप देख रहे हैं तखल न्यूज न्सिपी चीफ शरत बवार को लगते हैं मायवती ममता बैनर्जी और चन्दबावु नाइडू भविश्ची के प्रधान मंत्री बीचन गर्मी में लोग सभाद चुनाव के चौते चरण का मददान मद्यप्रदेश में छे सीटों पर वोटिंग बीच्पी सुप्रीमो मायवती का मोधी पर हमला कहा मोधी जन्जात पिछडे वर्ग से नहीं बीजेपी नेताओमा भारती का साध्वी प्रग्या परतंच वो तो महान संथ हैं मैं तो साधारन मूर्ख किस्म का प्रानी और वोटरों को लुभाने में लगे कॉंग्रिस उमीदवार दिग्मिजा सिंग अब बनना चाहते हैं बर्रू कटभो पाली नमस्कार मैं हूँ शेफाली आप देख रहे हैं अखल न्यूज अब खबरे विस्तार से राश्ट्रे कॉंग्रिस पार्टी प्रमोग शरत पवार का मानना है कि यदि लोग सभा चुनाव 2019 में NDA को बहुमत नहीं मिलता है तो ममता बैनर जी मायवती और चंदर बाबु नाइडू में से कोई देश का प्रधान मंत्री बन सकता है वकॉल पवार नरिन मोदी की तरहां से ये तीनों ही मुख्यमंत्री हैं या रह चुके हैं इसलिए ये प्यम पत के लिए सबसे वड़े दावेदार हैं खास बात ये है कि एक टीवी चैनल से चर्चा में शरत पवार ने इस पूरे मामले में कॉंग्रेस अंद्यक्ष राहूल गांधी का जिक्र ही नहीं किया शरत पवार से पूछा गया था कि पी-म पत के लिए आपकी पहली तीन पसंद कौन से नेता हैं उन्होंने ममता, माया और नाइडू के नाम बताते हुए कहा कि इन तीन नेताओं को मुखमंत्री के रूप में राज्य चलाने का नुभव है यही कारण है कि वे इन तीन नामों पर जोर दे रहे हैं ममताब एनरजी पश्यम बंगाल की सीम है तो चंदरबाबू नाइडू आंदर प्रतेश के मुखमंत्री है वही माया वती पूर्व में यूपी की सीम रह चुकी है पवार ने पी-म उमीदवारों की लिस्ट में राहुल का नाम भी नहीं लिया उसको लेकर उनकी दलील है कि कॉंग्रेस अद्यक्षि खुद को पी-म पत की दौर से अलग कर चुके है कुछ मीडिया रिपोर्ट में पवार के बयान को इस तरह से पेश किया गया है कि उनके मुताबिक ये तीन नेतर राहुल से बहतर पी-म साबित होंगे हाला कि पवार ने इसका खंडन किया है लोकसपा चुनाओ के चौथे चरण में नौ राज्यों की 71 सीटू पर वोटिंग है इस चरण में कुल 943 उमीदवार की किस्मत EVM में कैद हो जाएगी चौते चरण में मदिप्रदेश, बिहार, जम्मू कश्मी, जारखन, महराष्ट, ओडिशा, राजस्तान, उतरप्रदेश और पश्चिम, बंगाल की 70 सीटों पर वोटिंग होगी यानि इन सीटों पर 3 से ज्यादा प्रतियाशियों ने अपने उपर आपराधिक मामलों की घोशना की है इस चरण में कुल 943 उमीदवार की किस्मत का फैसला होगा सबी मुख्यालों पर रविवार सुभा मतदान टीम में मतदान सामगरी लेगर पहुच गई थी मतदान केंदरों पर जब चुनाव दल पहुचा तो लोगों ने फूल माला पहना कर उनका स्वागत किया ताकि मतदान शानती पूर और निस्पक्ष रूप से हो सके जबलपूर से बीजेपी अध्यक्ष राकेश सिंग और कॉंग्रेस के विवेक तनखा के बीश मुकाबला है सीधी में कॉंग्रेस के अजय सिंग और बीजेपी की रीती पाठा मंडला में बीजेपी के फगगन सिंग को लस्ते और कॉंग्रेस के कमल सिंग बरावी पाला घाट में BJP के धाल सिंग बिसेन और कॉंगरिस के मधू भगत चिंदवाड़ा में कॉंगरिस के नकुलनात और BJP के नतन शाह और शेहडोल BJP की Doo dolphins सिंग और कॉंगरिस की प्रमिला सिंग के बीश मुकाबला है चिंदवाड़ा बिधान सभाद चुनाव में मुखमत्री कमलनात्य मुकाबले बीजेपी के विवेक साहू मैदान में है समय ब्रेक का है ब्रेक के बाद जल्द हाजर होगे आप देखते रहिए दाखल्यूर आप देख रहे हैं दखल न्यूज आप देख रहे हैं दखल न्यूज ब्रेक के बाद आपका स्वागत है केंद्री मंत्री और वरिष्ट भाजपानेताउमा भारती ने भुपाल से बीजेपी प्रत्याशी साध्वी प्रग्या सिंग पर तंज कसा और कहा कि वो तो महान संथ हैं और मैं तो साधरन मूर्ख किसम का प्राणिक हूँ साध्वी प्रग्या को लेकर इस समय संग और वीजेपी के नेता काफी परिशान है राजनीती में कदम रखते ही साध्वी प्रग्या सिंग ठाकुर का विवाद और विरोत से रिष्टा बन गया है कॉंग्रेस उन्हें आतंगवाद का आरोपी एक दागी व्यक्ती बता रही है वहीं शंक्राचारे का कहना है कि प्रग्या सिंग ठाकुर साधवी है की नहीं और अब भाजपानेता केंदریय मंत्री उमाभारती ने भी उन पर व्यंग कसा है साधवी उमाभारती ने कहा कि वो तो एक महान संत है मेरी तो उनसे तुलना ही नहीं हो सकती है मैं तो बहुत ही साधारन मूर्ख किस्म की प्राणी हूँ उमा भारती का यह कहना अपने आप में बहुत कुछ साफ कर रहा है केंद्रे मंत्री उमा भारती दमो लोग सभा सीट पर प्लाद पटेल के समर्थन में छतरपुर के घुवारा में चुनावी सभा को संबोदित कर रही थी उन्होंने कहा मैंने डेड़ साल तक चुनावी राजनीती से दूर रहने का फैसला लिया है उसके बाद वे चुनावी राजनीती में उतरेंगी उन्होंने कहा कि MP में जब से कॉंग्रेस की सरकार बनी है रोनक चली गई है क्योंकि शिवराज सिंग चुहान के समय प्रदेश में जम कर विकास हुआ लेकिन कुछ सीटों से हमारी सरकार नहीं बन पाई शिवराज सिंग जी ने बहुत अच्छा काम किया यहां पर और जब से हमारी सरकार चली गई एक प्रकार से यहां की रोनक चली गई मत्यपुर्देश में जो रोनक दिखाई देती थी वो रोनक चली गई यहां से मत्यपुर्देश उमा भारती के टिपणी के वाद साध्वी प्रग्या सिंग ठाकुर ने सफाई भरे अंदाज में कहा कि वो मुझे बहुत संबान देती हैं वे सरल हिर्दे हैं वो मुझसे भी ऐसा कहती है अपने बयानों से बीजेपी की किरकरी करवाने के बाद बीजेपी उमीदवार साध्वी प्रग्या अब सबको साधने की कोशिश में है बीजेपी की वरिष्ट नेता उमा भारती की उन पर टिपडी के बाद साधवी प्रग्या बहुत नपेत उले अंदाज में सामने आई साधवी प्रग्या ने कहा उमा भारती मेरा बहुत सम्मान करती है वह सरल हिरती है रीवा में बासपा सुप्रीमो मायवती ने बीजेपी पर और कॉंग्रेस पर जम कर निशाना साधा मायवती ने पीएम मोधी को आड़े हाथों लेते हुए कहा कि मोधी जन्मजात पिछड़े वर्क से नहीं है मोधी वोट के लिए पिछुनों के नेता बन गए हैं रीवा एसफ मैदान में बासपा सुप्रीमो मायवती कॉंग्रेस और बीजेपी पर जम कर बरसी मायवती ने कहा कि मोधी अपर कास्ट के वोट के लिए पिछुनों के नेता बन गए हैं मायवती ने बीजेपी पर जातिकत राजनीती करने का आरोप लगाया है और कहा लोग सम्हा में जुमले बाजी काम नहीं आएगी बीजेपी ने हकीकत में पांच वर्षों में कुछ नहीं किया और छोटे बड़े सारे चौकीदारों और अपनी चौकीदारी नहीं बचा पाएंगे मायवती ने देश की गरीबी के लिए कौंग्रेस को जिम्यदार माना आजादी से आज तक कौंग्रेस देश के गरीबी नहीं मिटा पाई है देश में गरीबी के लिए कौंग्रेस पूरी तरीके से जिम्यदार है हम कॉंग्रेस से गड़बंदन चाहते थे लेकिन कॉंग्रेस ने 6-8 मही निल लटका कर रखा कॉंग्रेसियों का कहना था हमें बहुजन के बोट नहीं मिलते हैं वे भाजपा को चले जाएंगे अब यह कि अब यह जाती के लाइन कर रहें तो जाती में समझती हो वह जती से इसके वह कामें आने मादे नहीं समय ब्रीक का है ब्रीक के बाद जल्द हाजिर होंगे आप देखते रहें दखल न्यूज आप देख रहे हैं दखल न्यूज आप देख रहे हैं दखल न्यूज ब्रीक के बाद अपका स्वागत है चात्रावास से धुआ निकलता देख अचानक भगदर मच गई लोग कुछ समझ पाते तब तक चात्रावास के दो कमरों में भीशन आग लग चुकी थी यह हाथसा चात्रावास के शाष के जूनियर चात्रावास क्रमांग एक में हुआ आग लगने से लाखो का समान जलकर खाक हो गया महराजा कॉलिश तिरहाई के पास स्थित इस चात्रावास के दो कमरों से धुआ निकलते देख लोगों ने फाइब गेट की जानकारी दी जब तक दमकल की गाड़ी वहाँ पहुँचती तब तक आग ने भीशन रूप धारन कर लिया था दमकल ने मौके पर पहुँचकर आग बुझाने का काम शुरू किया और दो घंटे की मेहनत के बाद आग पर काबू पाया जा सका आग से पंखे पलंग गद्दे सहित राशन का सामान जलकर खाक हो चुका है बीजेपी नेता नरोत्तमिश्रा ने कहा कि किसानों को ग्यहूं बेचने पर 600 प्रती क्विंटल का नुपसान उठाना पड़ रहा है कॉंग्रेस सरकार किसानों के बारे में कुछ करती ही नहीं है उन्होंने कहा कि अभी जो बिजली आ रही है बेहभी लोगसभा चुनाओं के कारण चुनाओं के बाद बुरे हाल होने वाले है मद्दप्रदेश में कॉंग्रेस सरकार बने पांच महीने हो चुके हैं ऐसे में मद्दप्रदेश के पूर्व मंत्री डॉक्टर नरुत्तम मिश्रा लगातार कर्ज माफी पर कमनाथ सरकार को हर मोर्चे पर घेरने से पीछे नहीं हट रहे डॉक्टर नरुतम मिश्रा ने वादोन कला उपर राय और सीतापुर में ग्रामीड जनों को संबोदित करते हुए कहा भारते जन्ता पार्टी की जब सरकार थी तब हम 265 रुपे बोनस दे रहे थे और बिजली बिल भी माफ किया आप कॉंग्रेस की जूटी बातों पर विश्वास कर गए और कॉंग्रेस सरकार बना दी सरकार को बने पांच महीने हो गए और अब तक एक किसान का कर्ज माफ नहीं हुआ है किसी भी वर्ग का समना आए का हो आए नहीं आए गज़ाए अपनों की जूटी बातों कर विश्वास कर गए जरागाल पनातों जरा सोचों कि भारती अपना पार्टी की जब सरकार की तो दोसो पैसा अप्जिय घेते हमें एक साल जो गयाओं खाला भुष्वाओं पच्छाओं ताकि दोसो पैसाल नहीं नहीं पर बॉनस देने सब्क्राइब्ट में पिचले के लिए दोसो अलग देरे थे मॉनस पे और बीजिली की आत माप गवाता के नहीं ग्वाता है उसके अगर हमारी सरकार होगी तो 2400 रुपईया का खरीद रहे होगे खरीद रहे होगे आज 1800 को बिच्णवा आधारा सो पचास को ऐसे एक नहीं है नरुत्म मिश्रा ने कहा कि अभी बिचली की आँख मिचौली चल रही है लोगसभा चुनाओ के कारण इतनी बिचली विल रही है चुनाव के बाद कमना सरकार इस्तिती काबू में नहीं कर पाएगी मिश्रा ने कहा कि आज यदी हमारी सरकार होती तो मंडी में आपके ग्यहूं बेचने गए वो 2400 रुपे का खरीद रहे होते अभी आपको 600 रुपे क्विंटल का नुकसान हो रहा है शादी समहारों में शामिल होने आये एक युवक कशफ संदिक दवस्था में फासी पर लटका मिला उत्तरप्रदेश के चर्खारी का रहने वाला सूरज अमरागी अपने जीजा के घर से बारीगड में एक शादी समहारों में भाग लेने गया वही पर उसकी डीजे बजाने को लेकर राकेश अनुरागी और उसकी साथियों से विवाद हो गया था विवाद के बाद दोनों पक्षों के बीच राजी नामा भी हो गया था मगर संसने तफ्यल गई जब सुभा सूरज का शक फासी पर लटका मिला वही म्रतक के परिजनों का आरोप है कि यह डीजे पर हुए विवाद के कारण हुआ है उसकी हत्या कर्व फासी पर लटका दिया गया है चतरपूर के महराज कुर्थाना पुलिस ने मामला दर्ज कर जान शुरू कर दी है कि में जात में हो और della टके क्या अबी आपन शुरून ओधय będzie जाट ने मारतां किम भाएठां की धर घज़ा पेो सब्सक्राइब कoca गया हो फर्रति अवित सब्सक्राइब सब्सक्राइब अनुरागी उम्रें 70 साल निवासी चरखारी ती इसकी लड़की के लड़का की साधी थी कष्टारी उस साधी में बराद में नाच गाना पर से दीजे बजने पर से इसके लड़के सूरज और परमका परमका के उस से बिवाद होना बता है पर कुष्मा में कर 26 तारीक उनका कुछ बाद बिवाद या सी बाद बुगा है उसके बाद उनका आप शी समझता होने के बाद सुबे इस सूरज की लास महा तंगे बड़का है ब्रेक के बाद जल्चाज़ हूंगे आप देखते रहे है दखल न्यूस आप देख रहे हैं दखल न्यूस प्रिक के बाद आपका स्वागत है गर्मियों की अभी शुरुवात ही है मगर तापमान जिस्म को जुलसा देने वाला है मदर्वदेश की राजधानी भोपाल में अधिक्तम तापमान 42 डिग्री के पार जा चुका है मौसम विभाग की माने तो पारा भी और उपर जा सकता है ऐसे में आग जने की हाथसे और घटना रोज बढ़ती जा रही है वेरसिया रोड, CIAE, नवी बाग में बढ़े हुए तापमान के कारण एक कार में अचानक आग लगए और देखते ही देखते पूरी कार को आग में ट्रेलर पूरी तरहा जलकर खाक हो गया, आग लगते ही ट्राइवर और क्लीनर ने ट्रेलर से कूद कर अपनी जान बचाई बीशार गर्मी के कारण नैशनल हाइवे त्रेपन में कोडार के पास ट्रेलर में अचानक आग की लप्टे उठी आग लगते ही ट्राइवर और क्लीनर तुरंट ट्रेलर से कूद गए, इसी दुरान ट्रेलर के डीजल टैंक में विसफोट हुआ और पूरे ट्रेलर में आग पकड़ ली घटना की जानकारी मिलते ही तुम गाउ थाना छेतरी की पुलिस मौके पर पहुची ट्रेलर ओडीसा से संबलपुर से लोहा लेकर राइपुर की तरफ आ रहा था, इसी दौरान ये हादसा हो गया तुम गाउ पुलिस और फाइबर गेट की टीम ने मौके पर पहुचा और आग बुजाए, आग में ट्रेलर पूरी तरहा जल कर खाक हो गया लोगसभा चुनाव में मतदान होना है, ऐसे में सिंगरॉली जिले की सियासत एक बार फिर गरमाई हुई है, अभी तक नोट और दारू बाट कर वोट मांगे जाते थे, लेकिन इस बार तो हग तब हो गई, जब चितरंगी विधान सभा के ग्राम धरॉली में कुछ लोगों ने आदिवासियों के घर जाकर धंकी दी और कहा कि पंजा पर वोट दो नहीं तो गाउं से निकलना मुश्किल कर देंगे, यहां तक कि अब आदिवासियों ने इसका विरोध किया तो उनके साथ दबंगों ने मारपीट करते हुए घर से निका दिया, ऐसे में पायम करना तो दूर उनकी शिकायत भी सुनने से इंकार कर दिया, दबंगों की धंकी और मारपीट के डर से, डरे सह में आदिवासियों की सुनवाई जब थाने में नहीं हुई तो अपनी फरियाद पुलिस कप्तान दीपक कुमार शुकला को सुनाने पहुचे, आदिवास भी दो आदिवासियों की अब दो मामले में पास आये हैं कुछ लोग आये थे जिए के साथ मारपीट की गई है हाला कि जब मैंने उसे पूछा कि मेडिकल कराने के अवशक्ता है या शरीर पे कुछ चोट के जाहिरा निशान है तो उन्होंने इस बात से मना किया कि नहीं साब मेडिकल नहीं कैसे कोई चोट है नहीं लेकिन हम तब भी मामले की जांश करवा रहे दवाब बना रहे हैं जहां कांग्रेस के पक्ष में मतदान नहीं करने पर एक परिवार के साथ दबंगों ने मारपीट की है वहीं धरौली गाउं के आदिवासी परिवार के घर में घुसकर दबंगों ने मारपीट की यह लगातर प्रयाफ रोत रहे हैं अज जो लोग उनको बोट देना नहीं चाहते हैं यहां की जनता जोकी नरेंद्र मोदी जी के साथ हैं उन्हें मारपीट करके उनके घर से बाहर निकालने का कार कर रहे हैं मैंने पुलीस अदिश्यक मोदे के संग्यान में बात लाई है भोपाल से कॉंग्रिस उमीदवार दिग्विजे सिंग इस समय चुनाव जीतने के लिए सारे जतन कर रहे हैं भोपाल के लोगों का दिल जीतने के लिए उन्होंने बर्रू कट भोपाली बनने की इच्छा जाहिर की है भोपाल में दिग्विजे सिंग इस समय चकर घिन्नी बने हुए हैं हर व्यक्ति हर समाज के लोगों को साधने के जतन विकर रहे हैं पुराने भोपाल में परंपरागत भोपालियों के बीच दिग्विजे सिंग ने कहा पुराने भोपाल पर विशेश ध्यान देने की है। यहां के लोग बरूकट भुपाली हैं और मैं भी बरूकट भुपाली बनना चाहता हूं। हमें इस भोपाल शहर को और सुद्दर बनाना है और यहां के लोगों को यहां के युवाओं को अच्छी शिक्षा और रुजगार के साद़ अप्रप कराना है पुराने भोपाल के लिए निशेश तोर पर ध्यान देने की अवश्चता है यहां का पुराना जो तहजीब है यहां की पुराने तहजीब है जिसको बरुकार भोपाली नहाजाता है उस बरुकार भोपाली के उस ओधे पर मैं भी अपने आपको पहुंचाना चाता हूँ मैं भी बरुकार भोपाली आप अचाता हो जाओ उन्होंने भोपालियों का जमकर बखान किया और कहा चुनाव जीत कर आया तो सही माइने में लोग कहेंगे यह है असली बर्रूकट भोपाली दिगविजे सिंग का भोपाल में चुनाव के लिए कुछ ज्यादा ही मशक्कत करनी पड़ रही है दिगविजे सिंग के मुखमंतरी काल के आखरी पास सालों में मदप्रदेश में बिजली पानी और सडकों की हालत बहुत खराब थी लोग उस सब को अब तक चाहा कर भी भूल नहीं पा रहे हैं इस बुलिटिन में फिल हाल इतना ही आप देखते रही है दखल दखल आपके हक्त में जरजर भोपाली अब आपको सुनाएंगे भेरंट समाचार में आपको वेलकम कर रहा हूं मैं जरजर भोपाली आजकल तो बहुत मज़ा आ रही है यह से वीडियो वाइरल हो रहे है वननेट किसम के अभी देखा दिख विजय सिंग्स आपका एक वीडियो वाइरल हो गया जिसमें उन्होंने एक लड़के से पूछ रहे हैं कि तेरे पंदर डाक आये क्या यह कर दो मुझे वह लड़का आया मंच पर आकर बोला कि मोधी जी ने एर स्ट्राइक कर दी मेरे तो पंदर डाक वसूल हो गया उसको रखका मारके निकाला बार और बीजेपी वालों ने उसका संबन कर दिये बता रहे हैं और मेरा कहना है आप गुल कर देख देख लो यह इन दोर की खबर है यहां पर बारवी तक पड़ा हुआ यह लड़के नहीं नया स्टाट अप किया उसने इंकम टेक्स डिपार्टमेंट खोल दिया वही है पूरा हां और इस्पेशल 26 मूवी देखी ते रहे हैं अन्पर्म खेर हो अक्षे कुमार कर लेते हैं ऐसी तो बाद इंस्पार हो कि इन्होंने अपना चालू कर लिया और शाबहाबे मार दिये और बाद में बदाए पकड बाद में लोग हैं अब बीजेए पी वाले बोले हैं हमाई बेडाई के लोगा हाथ हमारे पास आ गया है तागा तागा यह गुरदाशपूर से इनको टिकेट भी दे दिया है बीजेए पी वाले फूले नहीं समा रहे हैं डाई के आद दिखा रहे हैं और यह खबर करना शिखा दे हैं और में भी चला वही आखाड़े अपनी बाड़े वाड़े बनाओंगा अखाड़े पीरवानी करूँगा नमस्कार आप देख रहे हैं डखल न्यूज